Hi friend, welcome back to my channel. आज हम आपको बहुत ही टेस्टी ढोकला बनाना बताएंगे, पर इसे हम बेसन से नहीं बनाएंगे। चलिए हम बनाते हैं। पहले हम चना की दाल लेंगे। सोक्ड हाफ कप मैंने दाल लिया है और उसे हम कुक्ड राइस के साथ ब्लेंड करेंगे, जिसे हम थोड़ा सा पानी डालेंगे हाफ कप और उसे हम अच्छे से बारीक पीस लेंगे। जब आप देखें कि आपका चावल पीस गया है अच्छे से, तो इसे दो बार में मैंने हाफ कप डाला है और देखिए पेस्ट बना लिया। पेस्ट काफ़ी गाढ़ा है और इस तरह से जब ढोकला हम बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। अब मैं हाफ कप वाटर अपने जार में डाल दी हूँ, जिसके अंदर हम एक कप राइस फ्लोर डाल रहे हैं और आप चाहें तो डेढ़ कप चावल भिगोकर भी उसका पेस्ट बना सकते हैं। तो पहले हम एक कप अपना फ्लोर, जो राइस फ्लोर है, उसे ग्राइंडिंग जार में मिक्स कर लिए हैं और फिर हम हाफ कप और पानी डालेंगे और अपनी जार को अच्छे से वॉश कर लेंगे। जार वॉश करने के बाद आप इस तरह से इसके अंदर जो पानी है उसे डाल दीजिए। इसके बाद हमें इसे अच्छे से फेंटना होगा हाथ से और फेंटते फेंटते बाद में हमें इसके अंदर और हाफ कप चावल मिलाना होगा, सॉरी चावल का आटा मिलाना होगा। इसे आपको ऐसे करते हुए, जैसे मैं कर रही हूँ इस तरह से करते हुए आपको अच्छे से मिक्स करना है। जब आपको पूरी तरह से मिक्स कर लें तब हाफ कप और राइस फ्लोर डालें और इसे अच्छे से हाथ से फेंटते हुए मिक्स करें ताकि दाल और चावल जो है अच्छा से मिक्स हो जाए। जब दाल और चावल अच्छे से फेंट उठेंगे, मिक्स हो जाएंगे, तो ये फर्मेंट इजली होते हैं। इसके अंदर हम ना तो बेकिंग सोडा का यूज़ करेंगे ना इनो का। हमें भगोना छोटा लग रहा था तो हम बड़े साइज़ के बर्तन में डाल दिए हैं और अच्छे से ढक देंगे। ढककर हम इसे एट आवर्स के लिए छोड़ देंगे। मैंने देखिए एक बर्तन में पानी बॉईल करने को रखा और मैंने ट्रे ली है केक टीन वाली चौकोर। आप चाहें तो थाली में भी घी या तेल लगाकर सेम इसी प्रोसेस में बना सकते हैं। फिर से हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे। आठ घंटे बाद देखिए बहुत अच्छा से फर्मेंट हो गया है। उसके बाद साल्ट हमने डाल दिया अकॉर्डिंग टू टेस्ट। आप चाहें तो इसमें लहसुन मिर्च वगैरह के पेस्ट भी डाल सकते हैं अदरक का, पर मैं सिंपल और सादा बनाऊंगी। देखिए टिन को हमने अपने पैन में रख लिया है, नीचे मैंने चम्मच रखा है और फिर इसे हम इसी तरह से पैन में को रख देंगे। आप चाहें तो थाली भी रख सकते हैं। देखिए मैंने चम्मच निकाल दिया क्योंकि अनइक्वल हो रहा था तो हमने इसे में थाली डाल दी है। और थाली डालकर हम इसे 15 मिनट्स तक पूरा कुक करेंगे। 12 मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे तो देखें हमने अभी थोड़ा सा बाकी, देखिए ढक्कन उठ नहीं रहा है, थोड़ा सा चिपक गया है। और अब हमारा 15 मिनट्स हो चुका है तो हम एक चाकू डालेंगे और इसके अंदर से देखेंगे चक्कर। देखिए चाकू हमने डाला और हमारा चाकू एकदम क्लियर निकला। आप चाहें तो इसमें टूथपिक भी डाल सकते हैं। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। करी पत्ते की चटनी बना रहे हैं तो करी पत्ता लेंगे, दो मिर्चें लिया है मैंने, गार्लिक ली है सात से आठ, और थोड़ा सा हमने कोकोनट पाउडर थ्री टेबल स्पून लिया है और एक टेबल स्पून हमने रोस्टेड चना लिया है। थोड़ा सा नमक डालकर हम इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे। पहले ड्राई ग्राइंड करते हैं क्योंकि उससे हमारा पेस्ट अच्छे से बन जाता है। फिर हम पानी डालेंगे और मिक्स करके इसका पेस्ट बनाएंगे। अगर आप चाहें तो इसमें टमाटर भी डाल सकते हैं। इसका पेस्ट बना है, पेस्ट अभी गाढ़ा है तो हम थोड़ा सा पानी इसके अंदर और मिला लेंगे। जितनी पतली आपको चटनी बनानी हो, तो ढोकले की चटनी थोड़ी पतली बनती है तो हम इसे, और सूजी का ये नाश्ता है तो चटनी थोड़ी पतली है क्योंकि बहुत जालीदार नाश्ता ये बनकर तैयार होगा। अब इसमें तड़का लगाना है तो पहले हम घी ले रहे हैं एक चम्मच, आप चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम पंचफोरन डालेंगे और मिर्चें, पंचफोरन मिर्च का तड़का देंगे और फिर एक टेबलस्पून चना और करी लीव्स डाल रहे हैं। बाद में पहले हम एक चिल्ली को अच्छे से और चने को भून लेंगे। जब चना अच्छे से भुन जाए तब हम करी लीव्स डालेंगे, नहीं तो करी लीव्स जल सकती हैं। तो इन्हें हम थोड़े से चला लेंगे। जब चना भुना हुआ चना और करी लीव्स होगा तो ये तड़का थोड़ा सा हम चटनी के लिए रखेंगे और थोड़ा सा जो मैंने चावल का ढोकला बनाया उसके लिए भी हम रखेंगे। तो इस तड़के को पहले मैं एक चम्मच जब तैयार हो जाएगा तब निकाल लूँगी और इससे चटनी का स्वाद भी बढ़ जाएगा और ढोकला भी टेस्टी लगेगा। अब रेड कलर के लिए मैंने थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च डाली है और उसके बाद हम इसे मिक्स कर देंगे, जलने नहीं देंगे। थोड़ा सा घी के साथ मैं इसके अंदर से निकाल ले रही हूँ तड़का एक टेबल स्पून भर के। उसके बाद मैं एक कप पानी डाल दूँगी और एक कप पानी डालकर हम इसके अंदर दो टेबल स्पून चीनी डालेंगे।
और आप चीनी को अच्छे से मेल्ट होने दीजिए और बॉयल होने दीजिए। देखिए पानी अच्छे से बॉयल हो रहा है। बॉयल होने के बाद ही हम नींबू डालेंगे और तुरंत गैस ऑफ कर देंगे। आपके पास अगर टाटरी हो तो आप टाटरी भी डाल सकते हैं, यानी नींबू का सरबत। थोड़ी सी खटास के लिए इसे डालते हैं क्योंकि खट्टा मीठा स्वादी ढोकले का बहुत अच्छा होता है। अब ये हमारा जो ढोकला है वो ठंडा हो गया, तो चारों तरफ से हम इसे चाकू से साइड इसकी ओपन कर दिए। देखिए एकदम परफेक्ट ढोकला बनकर तैयार हुआ है चौकोर। अगर थाली में आप बनाएंगे तो राउंड होगा। फिर इसे इक्वल पोर्शंस चार हम लंबाई में काटेंगे और चार चौड़ाई में, तो ये टोटल हमारे सिक्सटीन पीसेस बनकर तैयार होंगे। और आपको अब मैं एक साइड से निकाल के दिखा रही हूँ। देखिए कितना स्पंजी और कितने बड़े-बड़े आपको इसके अंदर दिखाई दे रहे होंगे। ये जो तड़का मैंने बनाया था, जालियां दिखाई दे रही होंगी। तड़के में मैंने नमक नहीं डाला था, बाद में हम नमक डाल। ये जब आप डालेंगे इसके अंदर तो इसे ध्यान रखिएगा कि आप जब तैयार हो जाए तभी डालिएगा। और इसके ऊपर मैंने कोकोनट पाउडर ड्राई डाला है, अगर आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश यूज़ कर सकते हैं। इसे डालते ही तुरंत खाना चाहिए। आप देख रहे हैं इसके पूरे साइड्स और जालियां एकदम जो पानी था उसे पूरी तरह से सोक कर ली है। इसे फटाफट डालिए और एंजॉय कीजिए, क्योंकि देर हो जाती है तो ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। नेक्स्ट रेसिपी के साथ हम फिर मिलते हैं। Thank you.